Also Freunde, ich habe also unseren Freund eingeladen, जिसको इनवाइट किया है वो आप में से ही कोई एक है, तो आपको आराम से अपने क्वेश्चन, मतलब कहीं पता चले कि जर्मन के चक्कर में जो बात पूछनी चाह रहे थे वही नहीं पूछ पाए ना, वो अपने ही बीच के लोग हैं जिनको मैं इनवाइट करता हूं जनरली। तो यहाँ पे किसी तरह की कोई फॉर्मेलिटी लाग लपेट का काम ही नहीं है, अपन आराम से एक एक करके अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं, राइट। हिंदी में, इंग्लिश में, मारवाड़ी में, जर्मन में, है ना, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जो हमसे आज बात करने वाले हैं उनको आप जानते हो ऑलरेडी, हरमन। हेलो हरमन, sind Sie da?
Ja, Sir, ich bin da. Gut, <laughs> guten Tag, Sir.
Ja, freut mich. Ja, ja, guten Tag. So Harman, आप हमको जो जो हम क्वेरी, राइट, सीधा हम लोग इन्हीं पे छोड़ेंगे, इनकी जो जो क्वेश्चन है, जितना आपको जानकारी है आप प्लीज हमको बताएं, और ताकि ये जो हमारे कॉन्फिडेंट फील करें इस कोर्स के बारे में।
जी। हम्म।
कई सारी चीजें ऐसी होती हैं हरमन कि समुद्र के इस पार और उस पार में बहुत फर्क पड़ जाता है। तो आप आप भी जैसे जितने क्यूरियस होते थे कि कोई कुछ तो बता दे, वैसे मतलब हम सब ये चाहते हैं कि एक एक बात हमको पता चले ताकि निश्चिंत होके हम वहां आए, और जो भी मतलब डिफिकल्टीज है वो भी इनको पता चलनी चाहिए। कहीं ये वहां पे एकदम मतलब हरे हरे बाग सोच के पहुंच जाए ऐसा भी नहीं, इनको रियलिटी भी पता चले कि भाई कुछ चीज बहुत डिफिकल्ट है तो इनको बताया जाए कि ये डिफिकल्ट है, और कोई प्रॉब्लम है तो वो भी बताई जाए इनको।
जी सर।
ये मैं चाहता हूँ कि केवल इसलिए नहीं कि अच्छा अच्छा बता के और इनका मतलब एडमिशन करना है अपन और वहां भेज दें, वो मेरा मकसद नहीं है।
जी सर।
मैं ये चाहता हूँ इनको वो चीजें पता चले सारी जो आप अपने अनुभव के हिसाब से बताएंगे।
जी।
प्लीज एक एक करके आप लोग अपने हैंड रेज करें प्लीज, ताकि हमको भी सुविधा हो।
जी।
और राइट, एक पर्सन जैसे आ, आ, एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन बस, इससे ज्यादा एक बार नहीं है ना। कुछ चीजें क्या वैसे ही आपकी आ जाएंगी एक एक करके, बात वही हो लेकिन ज्यादा लोगों के आंसर हो तो उनको ये लगता है कि हाँ मेरा आना वर्थ रहा। सो प्लीज एक एक करके हैंड रेज करें और स्टार्ट करें अपने। So do you have any query regarding Ausbildung?
Yes, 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 I do have queries.
Sir मेरा एक क्वेश्चन था कि जैसे ना अपन बी वन करके जब वहाँ पे हम चले जाते हैं तो वहाँ पे हमें Nursing की भी पढ़ाई करनी रहती है और बी टू भी हमें कंप्लीट करना पड़ता है। तो सर बी टू का जो टाइमिंग होता है वो कितने साल तक का हमें टाइम मिलता है अपना बी बी टू का पेपर देने के लिए सर?
देखो बी टू अगर आप लोग इधर से ही कर जाओ उसका तो कोई मुकाबला ही नहीं है, सिंपल बताऊं आपको, क्योंकि Nursing में पढ़ाई खूब करनी पड़ती है।
हम्म।
ये जैसे डॉक्टर बनता है तो आदमी को पूरे राइट सारे अच्छे से पापड़ अच्छे से बेलने पड़ते हैं ना, ऐसे ही Nursing में भी जर्मन टू जर्मन होगी सारी पढ़ाई और खूब पढ़ाई करनी पड़ेगी।
हम्म।
सो बी टू आप यहीं से कर जाओ वो तो बेस्ट है, लेकिन अगर मान लो बी वन करके आप जाते हो तो आपके कोर्स के दौरान आपको बी टू तो करना ही पड़ेगा। अगर मान लो कि आपने मान लो कोर्स भी खत्म हो गया और उसके बाद में भी मान लो आप अभी और टाइम ले रहे हो, तो फिर आपको ऑफ कोर्स वो एज ए नर्स काम नहीं करने देंगे, फिर एज ए असिस्टेंट नर्स काम कर सकेंगे आप। और एज ए असिस्टेंट नर्स काम करेंगे आप तो आपकी तनख्वाह कम मिलेगी।
अच्छा। हम्म।
तो ब- चलो ठीक
बैकग्राउंड का नाम रखें आप। यस,
ठीक है सर, बस मैं ये पूछ रहा था कि चलो ठीक है, हम ये बी टू की प्रिपरेशन जो है ना तीन चार महीने यहीं से क्लासेस से ले लेंगे, नो प्रॉब्लम। बस वहाँ पे जैसे तीन साल की हमारी वो नर्सिंग की कोर्स होती है, तो हम तीन साल के अंदर में हमें अपना नर्सिंग का पेपर भी निकालना रहता है और तीन साल के अंदर अंदर तक ही हम अपना बी टू भी निकाल सकते हैं क्या, ये पूछ रहा सर मैं आपसे।
मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आपको लगता है कि आप तीन साल में भी अपना बी टू नहीं निकाल सकते तो आप इस चीज के लिए डिजर्व भी नहीं करते कि आपको जाना चाहिए।
या बी
मैं आपको बताऊं सीधी सी बात, अगर कोई तीन साल में भी अपना बी टू नहीं करना कर सके तो वो तो गलत है भाई, गलत लाइन में है वो।
हम्म,
और ऐसी, हाँ, तो इसलिए बी वन तो, जैसे बी वन निकला है तो कितने साल में निकला आपका?
बिल्कुल बिल्कुल सर। One year.
One year में बी वन निकल गया तो आप जर्मनी में रहोगे तो वहां माहौल और भी मिलेगा, सब लोग जर्मन वाले हैं, वही पढ़ाई कर रहे हो आप, और आपको साफ दिख भी रहा है कि ये करने के बाद में क्या अपॉर्चुनिटी है।
बिल्कुल
तो पूरा जैसे सुनने में कान सुनता है ना, ऐसे आपकी बाकी की बॉडी भी सुनेगी। बोलने में जैसे मुंह बोलता है ना, ऐसे बाकी के शरीर के अंग भी बोलने लग जाएंगे।
बिल्कुल सर।
आपका
सर
जी सर।
डेडिकेशन हो जाता है।
बी टू तो सिक्स मंथ्स में हो जाएगा इनका, six to eight months maximum, क्योंकि वो सारे दिन वहाँ जब हॉस्पिटल में कोर जर्मन्स के साथ रहेंगे ना, तो वो एकदम से लैंग्वेज एकदम से ग्रूम हो जाएगी, तो within six to eight month B two हो जाएगा, वो तो कोई दिक्कत
यस यस
बस सर पता है क्या सर, मेरा ना ज्यादा ये बस ये मैं मैं मैं
नहीं है। बी टू का तो आप सोचो ही मत, बी टू के लिए तो टेंशन नहीं लेनी आपको, तो जो क्लास होती है उसको समझना है टेक्निकल। आप आओगे स्टार्टिंग में दो महीने आपको पढ़ाया जाएगा टेक्नो टेक्निकल टर्म्स वगैरह, बाद में आप वो आगे प्रिपरेशन कराएंगे आगे पढ़ाने वाला काम।
और आ, आपसे जो बात कर रहे हैं अभी सुरेंद्र जी, ये खुद जर्मनी में ही है actually. Hello Surendra, thank you.
हाँ मैं तो Germany में ही सर, मैं हाँ हाँ सर, अब मैं तो अभी स्विट्जरलैंड जा रहा हूँ, बेसल टुडे।
Okay
हाँ तो अभी रास्ते में था।
okay, so definitely हाँ होगा डेफिनेटली, आप अगर मोटिवेटेड हो तो डेफिनेटली हो ही जाएगा।
<laughs> हाँ हाँ हो जाएगा कोई। हाँ देखो ये रेलवे स्टेशन है अभी जर्मनी के।
Okay, next one, yes, next person please. एक एक करके ताकि खुद खूब सारे क्वेश्चंस ले सकें अपन।
हाँ अ, सर मेरा क्वेश्चन हरमन पाजी से है कि एम्बेसी में क्या क्वेश्चन पूछते हैं Nursing के लिए, और वहाँ पे जॉब करना और उसके साथ में पढ़ाई करना कितना मुश्किल है और क्या क्या चैलेंजेस आते हैं।
ओके, कोई क्वेश्चन नहीं पूछते एम्बेसी में, क्योंकि Ausbildung का जो प्रोग्राम है ना, उसमें क्वेश्चन नहीं पूछते।
ओके सर।
क्वेश्चन तब पूछते हैं जब स्टूडेंट वीजा पे जा रहे हो, और सिर्फ यही पूछ लेंगे कौन सी Ausbildung में जाते हो, तो कह देना Nursing में जा रहे हैं।
ओके।
क्वेश्चन होते हैं इमिग्रेशन पे, जब वीज़ा प्रोसेस के लिए जाते हैं एम्बेसी तब नहीं क्वेश्चन होते, तब तो नॉर्मल फाइल प्रोसेस जैसे-जैसे वो कहते रहते हैं, इस काउंटर पे चले जाओ, वो हो जाता है। लेकिन जब इमिग्रेशन का टाइम होता है, जब फ्लाइट होती है आपकी, तो फिर आपको जर्मनी में तो जब जर्मनी में आप लैंड करते हो, तो फिर तो कहते हैं कि आपको जर्मन आती है, थोड़ी बोल के भी दिखाओ, कहाँ पे जा रहे हो, कहाँ से आए, कैसे आए?
ओके, इमिग्रेशन।
पाँच छह क्वेश्चन होते हैं नॉर्मल क्वेश्चन। और इंडिया इंडिया में तो नॉर्मल इंग्लिश, हिंदी में पूछ लेते हैं।
और यहाँ पर जब हमारा एम्प्लॉयर से इंटरव्यू होता है तो वो क्या पूछते हैं नॉर्मली?
एम्प्लॉयर पूछते हैं कि आप अ, इंटरेस्टेड क्यों हो इसके लिए पहले तो ये बताओ, आपने क्या कर रखा है? आप क्या कर सकते हो? सारे नॉर्मल जो क्वेश्चन होते हैं।
ओके।
Nursing में जाना चाहते हो तो बैकग्राउंड कैसा है? Nursing में अगर यहाँ पे आ गए तो आपको कुछ पता भी है Nursing में होता क्या है? कुछ बेसिक नॉलेज है Nursing के बारे में सारा?
ओके, और वहाँ पे जो काम करना होता है और पढ़ाई जर्मन में होती है, वो कितना चैलेंजिंग होता है, वो सब थोड़ा सा बता दीजिए।
हुँ। बी टू बी टू तो करके आओ इंडिया से। यहाँ पे आके ऐसा सोच लो कि कि मैं स्कूल भी जा रहा हूँ, ठीक है? चलो जब स्कूल जाते हैं तब काम करने के लिए कोई टेंशन नहीं रहती, सिर्फ़ स्कूल जा रहे हो। स्कूल होता है सुबह आठ बजे से लेके दोपहर के दो या तीन बजे तक, नॉर्मली ढाई बजे तक चलता है। लेकिन ज जो ट्रैवल करना पड़ता है उसके लिए उठना पड़ता है रोज़ सुबह पाँच बजे, तो पाँच बजे से लेके चार बजे तक टाइम नहीं होता। और और आपका कोर्स कोर्स उस हिसाब से आपको टाइमिंग सेट करनी पड़ती है बी टू के कोर्स की। तो वो थोड़ा-सा डिफ़िकल्ट हो जाता है और एक एक टाइम आप अ, Nursing की पढ़ाई कर रहे हो, दूसरे टाइम बी टू का कोर्स कर रहे हो, वो चलेगा नहीं। और वैसे भी हाँ, बिल्कुल बी टू मैं नहीं कहता कि पेपर देके आओ, लेकिन कोर्स करके आओ।
बी टू यहाँ से करके ही जाना, ओके।
ऐसा नहीं है कि बी टू देना ही देना है।
नॉलेज होना चाहिए। ओके, समझ गया।
वो तो आप वो तो आप जब यहाँ पे रहते हो फिर तो वो मन ही कर फिर तो मन अंदर से हो जाता है बी टू के पेपर देने का। कंपल्सरी बी वन है।
एक्चुअली हम्म एक्चुअली वो बैकग्राउंड देखते हैं क्या कि मतलब इन्होंने क्या कर रखा है। जैसे मैंने ग्रेजुएशन में बी बी ए कर रखा है और मेरा एक्सपीरियंस कॉर्पोरेट में है, तो जर्मन Nursing में इंटरेस्ट है, मैं कर सकता हूँ, बट उन्हें क्या ऐसा लगता है क्या कि मतलब जो इसका बैकग्राउंड है उसी को लो?
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हाँ, देखते हैं वो देखते हैं इंटरेस्ट आपका। पहले तो चलो आपने जो भी किया है ना, आप कॉमर्स में बैंक में भी काम कर रहे हो, जो मर्ज़ी है, वो आपको यहाँ पे ले आएँगे। फिर मिलता है छह या सात महीने का ट्रायल पीरियड जिसको कहते हैं प्रोबेसाइट। उसमें वो देखते हैं आप कितने इंटरेस्टेड हो काम के लिए।
ओके। हम्म।
उसमें अगर आपने इंटरेस्ट दिखाया, देखो अगर वो आपको इंटरेस्ट है तो फिर तो निकल ही जाएगी तीन साल भी, नहीं तो पहले ही दिख जाता है, तीन चार महीने में, कितना इंटरेस्टेड हो आप।
हम्म। एग्जैक्ट। ओके, पहले आपको कहाँ पे काम दिया, जैसे कई डिपार्टमेंट होते हैं ना, तो कौन से डिपार्टमेंट में अभी आप काम कर रहे हैं?
ये अ ये थोड़ी-सी इन्फॉर्मेशन होती है, ये स्कूल के साथ जो हमने डाटनशुत्ज़ किया है, डाटा प्रोटेक्शन का, वो तो हम बता नहीं सकते, है ना?
Okay.
ऐसी कोई Confidence ले जी, लेकिन अ, ये ये होता है कि एक पूरा प्लान होता है ना, तो पहला प्लान जो उन्होंने बताया है, वो तो मेरी तो जो प्रैक्सिस है वो है आइलैंड पे, बोरकुम नाम का आइलैंड है, ऊपर नॉर्डज़े में, मेरी वहाँ पे प्रैक्सिस है तीन महीने की।
Okay okay. Okay, thanks. Thank you.
वो चलेगी मार्च तक अभी, दिसंबर से लेके मार्च तक।
Okay, thanks.
Okay okay good.
Ji.
Her, Harman भैया।
Poonam, Poonam Chaudhary, one by one, one by one, जो हैंड रेज जिसने कर, कर रखा है उसके हिसाब से एक एक करके सबको मौका मिलेगा, don't worry. Yes, बाकी लोग हैंड रेज कर लो।
हेलो हरमन।
हेलो।
अ, मैं ये कहना चाह रही हूँ कि मेरा मैकडोनल्ड्स का ऑफर लेटर जो है वो एक सितंबर से स्टार्ट है, मेरी जॉब मिला हुआ है मुझे, ठीक है,
हाउस Ausbildung का।
Ausbildung का। लेकिन अभी क्या है कि मुझे जो अम्बेसी का अप्रूवल लेटर होता है वो अभी तक नहीं मिला है, उसको मैंने डेढ़ महीने से अप्लाई किया हुआ है।
ओके।
मतलब आपको अपॉइंटमेंट नहीं मिल रहा?
अपॉइंटमेंट सर, वीजा अपॉइंटमेंट मेरी थर्टी डेट को है,
हाँ,
थर्टीएथ को है अभी।
लेकिन वो अम्बेसी वाला जो अप्रूवल लेटर होता है ना वो नहीं मिला हुआ, जर्मनी वाली अम्बेसी का जो है।
वो
तो कोई इश्यू आपके कोई डॉक्यूमेंट में कोई इश्यू होगा या तो अदरवाइज तो, या फिर क्यों होगी आपके पहले, मतलब बहुत लोगों ने अप्लाई कर रखा है सपोज, तो उसके कारण से नंबर नहीं आया होगा।
नहीं सर, कहीं भी अप्लाई नहीं किया मैंने, कुछ भी नहीं किया, लेकिन अभी मैंने ये सोचा कि क्या पता वो अ, थोड़ा डिले होके मिले। अपॉइंटमेंट मैंने बुक कर दी है, थर्टी तारीख को है मेरी अपॉइंटमेंट।
तो आप वहां जाएं, अभी थर्टी तो अभी आई गई दो दिन बाद में, तो ऐसा कोई अभी काम फंसा नहीं है आपका, क्योंकि अभी तो अपॉइंटमेंट है आपके सामने।
जी सर। हाँ जी।
तो बाद में मान लो अटक जाए तब अपन किसी से पूछेंगे कि भाई अटका तो कैसे निकले,
ओके सर.
है ना। हाँ, अभी तो शुभकामनाएं आपको बहुत बहुत, हो जाएगा काम।
Okay. तो जी, अगर मतलब कि वो मेरा पासपोर्ट रख लेंगे तो वो मुझे डेफिनेटली वीजा दे ही देंगे, अदरवाइज वो रखेंगे ही नहीं अगर उन्हें दिक्कत लगी तो।
नहीं नहीं नहीं, वो तो डेफिनेटली they ही देंगे की बात नहीं है, वो तो धीरे से रिजेक्ट होके भी वापस भेज देते हैं, रिजेक्ट करके भी तो। बट आपको शुभकामनाएं, ज्यादातर लोगों का Ausbildung में देते ही हैं वो, निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट केसेस में देते ही हैं वो, जब तक कि कोई और फ्रॉड का मामला नहीं हो या और इश्यू नहीं लगे उनको।
ओके। जी। जी सर, बाकी सभी डॉक्यूमेंट मेरी रेडी है प्रॉपर, कहीं मतलब सब डेट वाइज है, सब पुलिस वेरिफिकेशन एंड ऑल कुछ है।
बहुत सब बड़ी बढ़िया ही होने वाला है आपका। कूल।
Ausbildung कब से शुरू है आपकी मैकडोनल्ड्स में?
आउट बिल मैकडोन एक सितंबर से स्टार्ट हो चुका है मेरा।
एक से हो चुका है, इनका थोड़ा डिले हो रहा है तभी इनको चिंता हो रही है।
अच्छा, आप लेट हो गए।
हाँ जी, मैं उसी से डिले हो रहा है कि मेरा वो मुझे अप्रूवल लेटर नहीं मिला अभी तक।
अप्रूवल लेटर नहीं मिला, ठीक है।
हम्म।
ओके, अगर
और आप काम खुद कर रहे हो या कोई एजेंट है?
अ, नहीं है, वहां पे मेरे फ्रेंड है वो करवा रहे हैं।
ओके, इसलिए जो हम खुद काम करते हैं ना वो हमें ज्यादातर पता नहीं होता, तो कभी कई कई बार गलती भी हो जाती है ना, लेकिन कोई चक्कर नहीं, वो टाइम के साथ इशू आपका सही हो जाएगा।
हम्म।
क्योंकि
ओके अवधेश
देखो।
Ausbildung अगर सितंबर में शुरू करनी थी ना आपने, तो कम से कम आपकी जो होती है अपॉइंटमेंट वो जून में होनी चाहिए, जुलाई में भी आप लगा सकते, जुलाई अगस्त सितंबर।
हम्म, हाँ हाँ।
जब Ausbildung के दो महीने पहले वीजा प्रोसेस शुरू करना पड़ता है।
थोड़ा लेट हो गया,
हाँ, ट्वेंटी फाइव अगस्त को तो मेरा रिजल्ट ही आया था।
हाँ तो डिले हो गया ना उस कारण से।
जी, डिले हो गया।
वो क्या तीन चार महीने हाथ में होते हैं तो चीजें सिस्टमेटिकली स्मूथली हो जाती हैं।
हम्म हम्म।
Yes sir.
हाँ
और फाइल फाइल रेडी होनी चाहिए। फाइल जो आप एम्बेसी में जाओगे, एक भी डॉक्यूमेंट अगर वहाँ पे नहीं हुआ तो वो फ़िर वो दिक्कत वाली बात है। क्योंकि फिर तो चलो अगर आपके फ़ोन में हो, तो आप प्रिंट करा लोगे, लेकिन अगर वो डॉक्यूमेंट आपको आया ही ना हो एम्प्लॉयर की तरफ से, जो ज़रूरी था, तो वो फिर फाइल एक्सेप्ट नहीं करेंगे।
हाँ। हम्म, जी। हम्म हम्म हम्म
वो कहेंगे ये डॉक्यूमेंट नहीं आपका।
हम्म, ऑफर लेटर तो मेरे पास ऑफर लेटर की तो कॉपी मैंने निकलवाई हुई है, ऑफर लेटर का है।
उस ऑफर लेटर को कहते हैं Ausbildungsvertrag, वो कॉन्ट्रैक्ट होता है, उसमें सब कुछ लिखा होता है।
हाँ जी। यस यस।
उसके साथ-साथ और भी पेपर होते हैं, कई बार वो अकोमोडेशन का भी पूछते हैं, अकोमोडेशन का आपका पेपर कहाँ पे है?
वार्निंग है पड़ा। हाँ जी वो भी है। हाँ जी वो भी है।
बस ठीक है फिर।
प्रोबेबली ठीक ही होगा आपका, जहां तक लग रहा है।
भगवान का नाम लेते हैं, सब बढ़िया ही होगा।
<chuckles> I wish.
शुभकामनाएं। अवधेश कुमार,
हरमन भैया, मुझे मेरा एक क्वेश्चन ये है कि जस्ट मैंने अभी अपना नर्सिंग कंप्लीट किया और यहीं से मेरा कम, उत्तर प्रदेश से मेरा नर्सिंग कंप्लीट हुआ है।
जी। जी।
अब इसके बाद मतलब अभी हम लैंग्वेज अभी कर रहे हैं, ए टू में है अभी।
जी।
अगर हम कंप्लीट करते हैं तो वहाँ आने के बाद मुझे कैसा हाउस बिल्डिंग का प्रोग्राम मतलब कैसा होगा, कितने मंथ का होगा, उसके बारे में आप बताइए।
जी।
नहीं आपने नर्सिंग अगर कंप्लीट यहीं से कर चुके हो तो नर्स Ausbildung में क्यों जाओगे आप?
नहीं नहीं वो सर, वो डायरेक्ट प्लेसमेंट में मतलब क्या प्रोग्राम होता है वो हमको
डायरेक्ट प्लेसमेंट चाहिए।
देखो डायरेक्ट प्लेसमेंट का मैं बताता हूं आपको थोड़ा सा कि जिन लोगों की Nursing हो चुकी है और जो डायरेक्ट प्लेसमेंट में जा रहे हैं, तो पहली बात तो उनका नर्सिंग से कोई लेना देना नहीं है, उनका तो डायरेक्ट प्लेसमेंट होगा।
जानकारी चाहिए। Yes sir.
और आपको वहां पे मान लो कि आप बी टू करके जाते हो तो एज ए नर्स उसमें आपका खर्चा ही इन्वॉल्व नहीं है। जैसे नर्सिंग के प्रोग्राम में, मतलब जो Ausbildung के प्रोग्राम में जा रहे हैं उनका हम लोग, आपने पता भी किया होगा कि तीन लाख दस हजार रुपए ऐसे चार्ज कर रहे हैं, प्लस फ्लाइट का खर्चा उसमें लग रहा है। लेकिन जो डायरेक्ट प्लेसमेंट में जा रहे हैं उनका हम लोग कुछ चार्ज भी नहीं कर रहे। और अगर कुछ ऐसे लोग हैं जो जर्मन सीखना चाहते हैं और डायरेक्ट प्लेसमेंट में जाते हैं मान लो हमारे थ्रू, तो उनके तो जो जर्मन सीखने का भी खर्चा नहीं है। एक बार तो जरूर मैं फीस लूंगा क्योंकि पता चले कि इधर से सीख लिया और कहीं और से चले गए, तो एक बार तो मैं फीस लूंगा, लेकिन रिफंड करेंगे उसकी फीस भी, तो उनकी फीस भी रिफंड होगी, राइट। उनकी फ्लाइट का भी टिकट आगे से आएगा, यहाँ तक कि उनका जो वीजा की जो फीस है वो भी नहीं लगेगी। आपको एग्जाम की फीस देनी है अपनी, तो आप सेशन के
Okay sir.
और क्या चाहिए?
बाद में बात कर लीजिएगा, मैं बता दूंगा आपको किस तरह का कौन सा बैच आपके लिए है। कुछ कुछ बैचेज हमने अभी ऐसे प्लान किए हैं खास तौर पे जो Ausbildung में जा रहे हैं उनके लिए और डायरेक्ट प्लेसमेंट वालों के लिए, जर्मनी जाने वाले स्टूडेंट्स क्योंकि वो जल्दी करना चाहते हैं तो उनको कैसे सपोर्ट किया जा सकता है। तो आप डायरेक्ट प्लेसमेंट की बात कर रहे हो, आप मेरे से कॉन्टेक्ट कर लेना, मैं आपको बता दूंगा और चीजें कोई जो भी रिक्वायर्ड है,
जी।
Okay okay sir, danke schön sir.
ठीक है।
जी।
हाँ, आपके पैसे नहीं लगेंगे। शुभकामनाएं।
<laughs> Thank you भैया।
<laughs> Good, okay, next please Narendra.
ji. Sir मैं कुछ बोल सकता हूँ?
हाँ प्लीज नरेंद्र, हरमन।
तो Ausbildung जो स्टडी Ausbildung होती है ना, वो होती है स्टडी, ठीक है? आपने ऑलरेडी स्टडी कर रखी है Nursing की, तो फिर से स्टडी करने का फ़ायदा नहीं है। फिर से स्टडी करने का कोई फ़ायदा नहीं है ना, तीन साल ऑलरेडी Nursing कंप्लीट है, डायरेक्ट प्लेसमेंट में जाइए। हम भी अगर मैंने ऐसे Nursing करी होती इंडिया से ही बी एस सी, तो मैं सीधा डायरेक्ट प्लेसमेंट में आता, मैं Ausbildung नहीं करता। और जो डायरेक्ट प्लेसमेंट वालों की सैलरी होती है, वो भी ज़्यादा होती है Ausbildung वालों से। और आपने जो Nursing करी है वो इंग्लिश में करी है, तो जो जर्मन के अगर जो वर्ड्स हैं तो उनका कोर्स चलता है यहाँ पे अगर आप आओगे तो आपका बी टू का कोर्स चलेगा, यहाँ आपको मेडिकल के वो वर्ड समझाएंगे और साथ में कम्युनिकेशन। तो बस जर्मन सुधारिए, बाकी तो सब कुछ ठीक है।
ओके ओके, thank you भैया।
जी।
अब थोड़ा सा हरमन आप ये भी बताइएगा कि जैसे मान लो आप यहाँ से वहां गए तो किसी ने आपको रिसीव किया क्या?
जी। जी।
कई लोग मेरे को ऐसे पूछते हैं कि वहां पे हमको कौन तो संभालेगा, हमारे रहने की व्यवस्था क्या होगी, और ऐसे टेंशन में रहते हैं कई लोग।
हाँ।
तो आपका मतलब किस तरह से था, आप एटलीस्ट अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं ब्रीफ में।
बिल्कुल। जी। जी सर। या
आप जैसे ही वहां गए तो आपकी क्या व्यवस्था पहले ही हो चुकी थी रहने की, या किसी ने रिसीव किया, कैसे गाइड किया?
जी सर। नहीं सर, अभी कोई क्वेश्चन पूछिएगा या मतलब मैं सर बताऊं?
आप एक बार ये बता दीजिएगा, क्योंकि दो तीन लोगों के क्वेश्चन ये जरूरी होंगे, मेरे को अभी पूछा दो तीन दिन में ही।
जी। जी। जो तो E language studio institute से आ रहे हैं ना, तो ये इंस्टीट्यूट ही रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है बच्चों के अकोमोडेशन की। तो जब आपने फ्लाई करना होता है उसके एक महीने पहले ही हो जाती है सारी अकोमोडेशन की, जितनी भी एम्प्लॉयर करके देता है खुद। और मेन बात ये है कि जो बंदे खुद से करते हैं कई बार उनको एम्प्लॉयर अच्छा नहीं मिलता, और जो जो इंस्टीट्यूट से आते हैं, मोस्टली ऑफ इंस्टीट्यूट या किसी एजेंट से काम करवाते हैं, उनका ऑलरेडी पहले से एक कनेक्शन होता है एम्प्लॉयर का और इंस्टीट्यूट वालों का, तो वो अकोमोडेशन एक तरह से सिक्योर मिलती है। और अगर आप इंस्टीट्यूट से जाते हो तो एक आप ग्रुप में जाते हो, ग्रुप का फायदा रहता है हमेशा, क्योंकि नई कंट्री है, कुछ चीज़ें समझ नहीं आती, तो ग्रुप एक बढ़िया रहता है। तो अकोमोडेशन जब आप आपको पहले पता लग जाएगा, फिर जब आप एयरपोर्ट पे लैंड करोगे, एम्प्लॉयर को ऑलरेडी पता होता है, वो अपने एम्प्लॉयर्स एम्प्लॉयज भेज देते हैं रिसीव करने के लिए। तो जब मैं यहाँ पे फ्रांकफर्ट पे जब लैंड किया तो उसके बाद मेरी ट्रेन भी बुक थी, और हमारी ट्रेन थी सुबह की, अ, मतलब हम जो फ्लाइट थी वो थी शाम को छह बजे की। जब हम छह बजे यहाँ पे उतरे तो अंधेरा हो गया, शाम हो गई। एम्प्लॉयर्स ने हमको परमिशन नहीं दी रात को ट्रैवल करने की। रीज़न ये था कि वो आपकी फुल सिक्योरिटी लेते हैं कि कई बार रात में ट्रेन खराब हो जाती है, कहीं ऐसा होता नहीं है नॉर्मली। और कहीं भी मतलब कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, आपके पास सामान होता है ना, तीन तीन सूटकेस होते हैं, तो रात को होटल भी बुक करके दिया फ्रांकफर्ट में।
और फ्रैंकफर्ट में होटल बहुत महंगा है, लेकिन उसके पैसे सारे एम्प्लॉयर ने दिए। फिर उन्होंने ट्रेन बुक करा के दी हमें सुबह की, फ्रैंकफर्ट से मिंस्टर तक की, उसके पैसे भी एम्प्लॉयर ने दिए। वो सबसे अच्छा। और प- अ, लेने के लिए भी आए, तो वहां से लेके अकोमोडेशन तक यहाँ पे छोड़ के गए। कुछ एम्प्लॉयर्स इतने ज्यादा अच्छे होते हैं, वो सात या दस दिन का खाना भी दे देते हैं, ग्रोसरी।
कि भाई शुरू शुरू में नया है बंदा तो किस तरह से क्या चीजें होंगी ना, कंफर्ट देने की कोशिश करते हैं अच्छे एम्प्लॉयर।
जी। जी।
यस,
सर ये खाने के बारे में बता दो कि सर वहाँ पे जो हम जाते हैं तो हमें मेस के थ्रू मतलब खाना बन के आता है या हमें खुद से बनाना पड़ता है?
नहीं नहीं, यहाँ पे पीजी नहीं है और ना ही कोई मेस है, यहाँ पे खुद बनाने पड़ते हैं।
अच्छा।
खाना तो खुद बनाना पड़ेगा।
सीख लो, अभी टाइम है आपके पास, सीख के जाओ <laughs> थोड़ा सा basic. Narendra Singh, Narendra please, one by one.
cooking बिल्कुल, नहीं तो ब्रेड ही खानी पड़ेगी।
Sir sir
Yes please Narendra.
sir मेरा क्वेश्चन था कि ये जो हाउस बिल्डिंग है वो होटल मैनेजमेंट फील्ड में भी हो जाती है?
मतलब होटल मैनेजमेंट में करना चाहें तो हो जाती है क्या, ये पूछ रहे हो आप?
Yes sir, yes sir.
Hospitality.
तो होती है ना हॉस्पिटैलिटी, तो वो तो है ही ना, अलग अलग सेक्शंस है ही ना, जिसमें आपका इंटरेस्ट है उसमें ही आप अप्लाई करोगे।
Yes sir.
मान लो आपका इंटरेस्ट होटल मैनेजमेंट में और हॉस्पिटैलिटी में है तो आप Nursing में क्यों ही जाओगे, और जाना भी नहीं चाहिए।
Yes sir, nursing में नहीं जाना एक्चुअली, मेरे को क्वेश्चंस थे हाउस बिल्डिंग को लेके।
हाँ तो होटल मैनेजमेंट में क्यों नहीं होगा? आप आप अगर होटल मैनेजमेंट में जाना चाहते हो तो डेफिनेटली आप जा सकते हो, हो जाता
यस सर। ओके
बिल्कुल होगा।
है, है अभी।
सर, तो मैं अभी क्या मैं अभी एग्जाम प्रिपरेशन की प्रैक्टिस कर रहा हूँ सर.
हाँ हाँ डेफिनेटली आप करो। होटल मैनेजमेंट वालों के लिए भी मैंने बात कर रखी है, अगला <laughs> पर्सन मैं कोशिश करूंगा होटल मैनेजमेंट वाले उसी लाइन से लाया जाए जो आपको, और क्वेश्चन लिख के रखें आप definitely।
Yes sir, yes sir.
अच्छे से प्रिपरेशन करें।
हाँ focus करें अपना जल्दी से जल्दी बी वन का सर्टिफिकेट क्लियर करने का, क्योंकि आपको हर महीने राइट हजार मतलब हो सकता है एक हजार यूरो तक का नुकसान हो रहा हो, आप इंडिया में हो तो जल्दी पहुंचोगे तो वहां पे।
Yes sir, thank yes sir, I have I have also discussed with Amit sir.
Okay good, next Wasim, your question.
या या सर या। अ, मेरा क्वेश्चन ये है कि मतलब पार्ट टाइम जॉब का क्या सिस्टम है इसमें, वीक में कितना कर सकते
नहीं कर सकते, छह महीने, छह महीने तक नहीं कर सकते, क्योंकि जो नॉर्थ साइड में रहते हैं उनको वीजा मिलता है छह महीने का दिल्ली एम्बेसी से।
हैं?
तो छह महीने के अंदर आप काम भी कर रहे हो ना, जैसे मैं स्कूल जाता हूँ, मेरे को तो दो घंटे मिलते हैं सिर्फ, और उसी दो घंटे में मैं मैं जॉब नहीं कर सकता।
अच्छा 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 मैं अच्छा अच्छा, छह महीने बात कर सकते हैं।
और पहले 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 चार महीने, तीन चार महीने तो हरमन प्रोबेशन के ही होते हैं, राइट?
छह महीने बाद।
तीन चार महीने तो
वो तो सर वो ट्रायल पीरियड होता है। ट्रायल पीरियड में एम्प्लॉयर ये होता है, ट्रायल पीरियड में एम्प्लॉयर निकाल भी सकता है आपको, क्योंकि वो कहेगा मैंने आपको यहाँ पे बुलाया है, आपको पैसे दे रहा हूँ, है ना, Nursing Ausbildung करने के, आप कर रहे हो पिज़्ज़ा शॉप पे काम, तो आपको तो इंटरेस्ट ही नहीं है मेरे बेरुफ में। तो वो कहते हैं भाई फिर आप जाओ।
जी जी। अच्छा, मैं ये पूछ रहा था, एकोमोडेशन से कितनी दूर होता है ये जो हमारा प्रैक्टिस का या क्रांक हाउस होता है, ये कितनी दूर होता है
तो सही बात।
वो डिपेंड करता है, मेरा तो तीन सौ किलोमीटर दूर है, लेकिन मेरे को जहाँ पे मेरी प्रैक्टिस है उसके बिल्कुल पास दो मिनट में मेरे को घर मिल गया।
लगभग?
और नॉर्मली जो बंदों का होता है कम से कम पैंतीस या चालीस मिनट का ट्रैवल तो करना ही पड़ेगा रोज का, इतना तो नॉर्मल है। और अगर आपको ज़्यादा दूर लग रहा है तो आप अपने जो प्रैक्टिस के पास कोई अकोमोडेशन ढूंढ सकते हो।
फेरार से मतलब साइकिल से?
Fahrrad.
हाँ, साइकिल से तो फार आर्ट से, लेकिन साइकिल होना भी चाहिए इसके लिए।
Yes, right,
ठीक ठीक है, ठीक ठीक है, ठीक है। बहुत नुकसान हो रहा है इंडिया में रह के, अब कुछ करना पड़ेगा।
okay, next Om, Om Sharma.
Part time job मिलेगी भी नहीं, क्योंकि आप एक महीना वहां पे हो, एक महीना वहां पे हो, आप रह रहे हो मिंस्टर में, मिंस्टर में पार्ट टाइम जॉब आपने ढूंढ ली है ना, तो अगले महीने जाना है आपको एम्स्टर्डम या किसी दूसरी सिटी फ्रैंकफर्ट में जाना है, तो वो जॉब तो एम्स्टर्डम वहां पे रह गई। तो ये वो वो जो बंदा कहता है वो कहेगा यार इसके ना नखरे हैं, है ना, ये काम भी तीन घंटे करना चाहता है और अपने हिसाब से करना चाहता है और महीने में इतने दिन करना चाहता है। वो ढूंढते हैं मेरे को चाहिए बंदा जो सुबह से आ जाए शाम तक काम करे और सिर्फ वीकेंड पे छुट्टी करे, मंडे टू फ्राइडे काम करे, जॉब ऐसे नॉर्मली मिलती है यहाँ पे। और पार्ट टाइम जॉब मेनली होती है बड़ी सिटीज में। अगर Ausbildung छोटी सिटी में है तो पार्ट टाइम जॉब करने के लिए बड़ी सिटी जाना पड़ेगा, जो मैनेज नहीं होता।
अच्छा, Nursing की मतलब जो स्टाइपेंड होती है एक हजार यूरो से ऊपर ऊपर होती है?
हाँ, ये तो रूल है यहाँ पे कि जो जितने भी Nursing के Ausbildung जो भी असूबी हैं उनको ग्यारह सौ तक तो मिलेगा ही, ग्यारह सौ बारह सौ, उससे नीचे दे भी नहीं
ठीक।
एकोमोडेशन का कितना एकोमोडेशन का कितना खर्च बैठ जाता है ये मतलब टोटल?
सकते। डिपेंड करता है एम्प्लॉयर कैसी दे रहा है। साढ़े तीन सौ, तीन सौ तो मतलब तीन सौ तो है ही, तीन सौ जो कम सोचो ही मत, तीन सौ साढ़े तीन सौ, कईयों की चार सौ भी होती है, वो थोड़ा थोड़ा सा गलत बात है, लेकिन तीन सौ साढ़े तीन सौ तक तो नॉर्मल है।
Okay, one one by one, one by one please, क्योंकि बाकी लोगों को लगेगा कि मेरा पहले हैंड रेज करने का क्या फायदा हुआ है ना।
अच्छा, एक मेरा ना।
एक एक करके प्लीज। ओम हो गया आपका। Sanjay,
Yes sir. Hello sir, good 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 Abend.
yes बेटा,
मैं Guten Abend।
Yes sir, अभी मैंने मैंने पूछा नहीं क्योंकि वो पहले बोल रहे थे, इस वजह से मैं चुप था।
नहीं नहीं, कोई कोई बात।
ओके प्लीज प्लीज।
Thank you so much sir, thank you so much. मेरा सर क्वेश्चन है कि अभी हम लैंग्वेज सीख रहे हैं दिल्ली से, लैंग्वेज पैंथन से,
हम्म हम्म।
ठीक है।
और मेरे कई सारे फ्रेंड्स हैं जिनको मेकाट्रॉनिक्स में जाना है और हमारा मतलब प्लान ये है कि हम लोग अगर ऐसा हो जाए कि हम साथ में ही जाएं,
हम्म हाँ। हम्म
तो ये डाउट है हमारा कि क्या ऐसा हो सकता है कि हम लोग सब साथ में ही मतलब यहाँ से ट्रेवल करें सेम डेट पे, और जहाँ पे वर्क होगा हमारा मेकाट्रॉनिक्स में वो भी साथ में हो, ये पॉसिबल है?
देखो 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 आपकी शर्तें तो चलेंगी नहीं बिल्कुल। ये तो हो सकता है कि सेम सेशन में आप चले जाओ, समझ रहे हो आप, कि आप चाहते हो कि आपका वो फ्रेंड है, आप इस फिराक में हो कि खाना उससे बनवाऊंगा या वो इस फिराक में है, राइट, वो बिल्कुल नहीं होगा।
जी जी जी।
आप वहां पे जा रहे हो ना, तो आप इतना तो सोच सकते हो कि एक दूसरे की हेल्प करेंगे, यार दोस्त हैं हम लोग। आगे ये रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं कि इनका हो सके तो एक में हो जाए, राइट, या आसपास में हो जाए, ऐसे केवल रिक्वेस्ट कर सकते हैं, अपनी चलती नहीं है, क्योंकि वहां से चांसेस चांसेस तो हैं भी, क्योंकि जैसे अभी हरमन गया तो इनके फ्रेंड्स लोग भी गए, तो एक फ्रेंड तो एकदम साथ में ही हो गए, दोनों एक ही में हो गया।
जी जी। मतलब चांसेस हैं, पॉसिबल है भी और नहीं भी। हाँ मैंने
ऐसे और भी कई लोग हैं जो हमारे यहाँ से गए हैं और वो एक साथ ही हो गया उनका सिलेक्शन। लेकिन हम डिमांड नहीं कर सकते, डिमांड करते ही उल्टा पड़ता है खेल, फिर तो पता चल जाए अच्छा इसको तो दूर भेजना चाहिए। मे बी कोई अगर
जी
साथ में मिली तो वो किस्मत है।
किस्मत की बात है, और बाकी हम लोग केवल रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि भाई आप है ना इनका अप्लाई ऐसी जगह कराओ जहां ज्यादा वैकेंसी है, समझ रहे हो।
जी
कई बार क्या अलग अलग एम्प्लॉयर अप्लाई, मतलब अलग अलग एम्प्लॉयर्स को चाहिए होते हैं लोग, तो एक एम्प्लॉयर ने मान लो एक ही पूछा है कि एक ही चाहिए हमको, एक ने बोल दिया हमको पांच चाहिए, तो हम ये रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि भाई पांच वाले में ये फ्रेंड्स हैं, वहां पे हो जाए तो बेटर है।
जी
लेकिन अपन ही नहीं होंगे, हो सकता है वो और किसी से भी पूछ रखा होगा ना उसने, तो चांस की बात है वो प्रॉमिस।
जी जी जी। अच्छा सर, इसमें इसमें ऐसा भी होता है कि जैसे हम मैं अ, अ, हम लोग मेकाट्रॉनिक्स में प्लान कर रहे हैं, तो जैसे अब जितने लोग मिलते हैं वो अपने अलग अलग बोलते हैं, बहुत सारे लोग गए भी हैं, तो किसी ने बोला कि ऐसा भी होता है कि मेकाट्रॉनिक्स में ना मुश्किल होता है, और ऐसा भी हो सकता है कि अभी तुम बी वन प्लान करके चल रहे हो और उसके बाद वहां पर रिक्वायर्ड हो जाए कि तुम्हें बी टू चाहिए।
हाँ हम्म हाँ हो सकता है, बिल्कुल सही कह रहे हैं वो। अब हम लोग बी वन पे ही भेज रहे हैं Nursing वगैरह में सपोज, है ना, शुरू से अभी तक हमने यही भेजा है, लेकिन हमको भी कह रखा है कि बी टू की जरूरत पड़ सकती है कभी भी।
जी जी जी।
मैंने उनसे ये बोला है कि भाई देखो हमको सेशन से पहले बता देना, ताकि मैं ये नहीं हो कि मैंने बी वन बता रखा है और बाद में मैं कहूँ उसको कि अब लास्ट मोमेंट में बी टू लाओ, ऐसा नहीं हो जाए, मेरी भी इमेज खराब नहीं हो और आपकी भी बात खराब नहीं हो। तो उन्होंने बोला हाँ हम सेशन से पहले बता देंगे। तो अभी बी वन में भी जहां हो रहा है, हो सकता है कल को कंपटीशन हो या कोई भी कारण से एम्प्लॉयर कह दे मेरे को तो बी टू वाला ही चाहिए, तो हो सकता है, that's true.
ऑब्वियसली सर।
अब जैसे हम
कई लोग तो मेरे को ये भी पूछते हैं कि पक्का आपने बी वन पे ही भेजा है ना, ये भी पूछते हैं क्योंकि उनको यकीन भी नहीं होता कई बार।
हाँ।
यस।
अब जैसे हम सितंबर इनटेक में जाएंगे तो हम अभी हमने टारगेट करा है अपना बी वन, है ना, जो अभी हम ए टू में मतलब एनरोल करेंगे अभी दिवाली के बाद, और दिवाली से पहले हमारा ए वन कंप्लीट हो जाएगा।
हम्म
तो हम सितंबर इनटेक को मान के चलें तो हमने बी वन अभी प्लान करके चल रहे हैं, क्योंकि मार्च तक बी वन सर्टिफिकेट हो जाएगा इजीली अगर अच्छे से करते हैं
बस तो फिर आपका सितंबर में पूरे चांस हैं, बिल्कुल।
बी वन से।
यस, पूरे चांस हैं। आप देखो, जैसे मान लो आपका मार्च तक हो गया, तो मार्च और सितंबर के बीच क्या करोगे उस टाइम पे?
ठीक है सर। जी।
बी टू करना आप। अप्लाई हमने बी वन के बेस पे कर दिया, क्योंकि वहां जाके भी आपको बी टू तो करना ही है, जरूरत ना भी हो तो भी करना है, because understanding का लेवल बढ़ जाता है, वहां क्लास में परफॉर्मेंस दिखती है।
बिल्कुल सर, एनरोल कर लेंगे बच्चे से। बिल्कुल बिल्कुल।
समझ रहे हो आप?
लेकिन गोएथे का अगर हम मान के चलें सितंबर इनटेक के लिए तो बी वन इनाफ है, ऐसा नहीं है कि बी टू required होगा।
Yes, B B one enough है, अपना स्पोकन का लेवल हाई रखो, इंप्रेस कर दो उसको।
और सीखते रहेंगे बच्चे से।
Yes, because reject, हाँ रिक्वायरमेंट तो यही है, प्री रिक्विजिट उसकी बी वन ही है, लेकिन मान लो कोई बोले कि बी वन तो यार वो बोल नहीं पा रहा ढंग से, जैसे तैसे पास तो कर लिया, तो वो उनको डाउट होगा कि यार ये पता नहीं वहां परफॉर्म भी कर पाएगा कि नहीं, ऐसे करके बात है।
Okay sir, thank you so much. जी। जी जी। ठीक है सर, एक चीज और बता दीजिए बस लास्ट कि अ, अभी हम किस किस ट्रेड में मतलब जा सकते हैं यहाँ से आपके?
हमने ग्यारह सब ग्यारह जो है फील्ड्स जिसमें हमने भेज रखा है, आपके साथ उसका शेयर भी कर दूंगा, मैंने वीडियो भी बना रखे हैं, राइट।
ठीक है।
जैसे होटल मैनेजमेंट वाली लाइन जो है उसमें है hotel specialist, nursing specialist, chef है, कुक जो हो गया, राइट, Nursing हो गया, मैकडोनाल्ड हो गया, बर्गर किंग हो गया, ऐसे ही टेक्निकल फील्ड है कुछ, जो टेक्निकल फील्ड में केवल पीसीएम वाले, मैकेट्रॉनिक्स वाला भी टेक्निकल में काउंट होता है, उसमें पीसीएम होना जरूरी है, मतलब मैथमेटिक्स रही हो आपके,
ठीक है। अच्छा, I T में भी हो पाता है क्या सर? हाँ सर, वो मैथमेटिक्स है और मेरे पास डिप्लोमा भी है।
राइट। तो आप लोगों के अगर किसी के फ्रेंड्स Nursing ऑलरेडी कर चुके हैं ना, तो उनको आप जरूर इंफॉर्मेशन दे देना कि जो ऑलरेडी Nursing कर चुके हैं उनको हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाएंगे लैंग्वेज भी। ओके,
अच्छा, लैंग्वेज भी फ्री हो जाएगा उनका?
हाँ, उनका लैंग्वेज भी फ्री हो जाएगा, रिटर्न करेंगे उनकी जो भी फीस हम चार्ज करेंगे।
Okay sir, thank you so much.
हाँ
मेरी मेरी एक फ्रेंड है जो अभी Nursing Nursing उन्होंने करी हुई है, उनको एक्सपीरियंस है चार साल का, मेदांता हॉस्पिटल का दिल्ली से, और वो लैंग्वेज सीख रहे हैं अभी।
हाँ, और डेफिनेटली उनके लिए लैंग्वेज लर्निंग उनकी फ्री हो जाएगी। यस,
और उनका जाने का चार्जेस वगैरह कितना रहेगा?
मैं कुछ नहीं रहेगा उनके लिए, तो बहुत ही अच्छा है, उनके चार्जेस ही नहीं है, उनको उनका तो फ्लाइट का भी नहीं लगेगा, उनका वीजा का भी नहीं लगेगा, उनको मेरे नंबर दे देना, मैं गाइड कर दूंगा।
ओके सर।
और
बिल्कुल सर, बिल्कुल मैं कांटेक्ट करवाता हूँ आपसे।
sure,
Okay sir, thank you so much, thank you so much sir.
welcome. Yes Sujay.